हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल rail SEWA पर। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं waiting ticket के बारे में। दोस्तों, पहले हम waiting ticket से स्लीपर कोच में यात्रा कर सकते थे, परंतु अब नहीं। ऐसा क्यों? क्या railway ने अपने नियमों में बदलाव किए हैं? अगर waiting ticket है तो यात्रा कैसे करें? क्या RAC टिकट से यात्रा कर सकते हैं? सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलने वाले हैं और waiting ticket से संबंधित कोई कन्फ्यूजन नहीं रहेगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, waiting ticket को लेकर railway ने अपने नियमों में कोई बदलाव नहीं किया है, बस फ़र्क इतना है railway अब ज़्यादा सीरियस हो गया है waiting ticket को लेकर। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि waiting ticket वाले यात्री कंफर्म सीट पर बैठ जाते थे, जिससे कि कंफर्म टिकट वाले यात्रियों को काफ़ी परेशानी होती थी। इस चीज़ को लेकर यात्रियों ने ट्वीट किए और अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वीडियो पोस्ट किए, जिससे railway ने इस चीज़ को संज्ञान में लिया और waiting ticket वाले यात्रियों पर कार्रवाई करना शुरू कर दिया। दोस्तों, waiting ticket के नियम के अनुसार अगर आपने online ticket बुक की है और चार्ट बनने के बाद आपकी सीट कंफर्म नहीं होती है तो आपकी टिकट है वो कैंसिल हो जाएगी और उसका रिफंड अमाउंट आपके अकाउंट में आ जाएगा। अगर आपने railway विंडो से टिकट लिया है और चार्ट बनने के बाद टिकट कंफर्म नहीं होती, उस स्थिति में आप केवल उस train में जनरल कोच से ही यात्रा कर सकते हैं। परंतु किसी यात्री ने चार्ट बनने के बाद टिकट कैंसिल कर दी हो या यात्रा नहीं कर रहा हो, उस स्थिति में आप टीटी से बात करके अपनी waiting ticket है वो कंफर्म करवा सकते हैं। इसके लिए आपको कोई अतिरिक्त शुल्क नहीं देना पड़ेगा और स्लीपर या एसी कोच से आप यात्रा कर सकते हैं। अगर टीटी से बात करने के बाद भी आपकी सीट कंफर्म नहीं होती है तो आप केवल जनरल कोच से ही यात्रा कर सकते हैं, अन्यथा टीटी आपसे जुर्माना ले सकता है और आरपीएफ की मदद से आपको अगले स्टेशन पर उतार सकता है। इसके अलावा अगर आपने एक पीएनआर नंबर से दो या दो से अधिक यात्रियों की टिकट बुक की है और उसमें केवल एक यात्री की टिकट कंफर्म होती है और बाकी की वेटिंग रह जाती है, उस स्थिति में आप स्लीपर या एसी कोच में यात्रा कर सकते हैं, परंतु आप सभी को उस एक कंफर्म सीट पर बैठकर ही यात्रा करनी होगी। इसके अलावा अगर आपके पास RAC टिकट है तो आप स्लीपर या एसी कोच में सफ़र कर सकते हैं, क्योंकि RAC टिकट भी कंफर्म टिकट ही होती है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप waiting ticket से संबंधित जानकारी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।